हेलो बच्चों, welcome to Ashish classes. आज एक हम नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, cell cycle and cell division. ठीक है, तो जो Cell Cycle और Cell Division चैप्टर है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे NEET exam के लिए और क्लास 11th के लिए। ठीक है, इंपॉर्टेंट चैप्टर है, नीट में इससे कई सारे क्वेश्चंस बनते हैं, हर साल एक या दो क्वेश्चन यहाँ से बनते ही रहते हैं। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसको हम स्टेप बाय स्टेप इसको डिस्कस करेंगे। ठीक है, और इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। ठीक है, तो Cell Cycle और Cell Division होता क्या है? ठीक है, तो अगर हम Cell Division की बात करें या Cell Cycle की बात करें तो जितने भी हमारे ह्यूमन बींग्स हों, प्लांट्स हों, मतलब जो भी चीज़ें हैं जो भी सेल से मिलकर बनी हुई हैं, उन सब में क्या होता है, Cell Cycle कंटिन्यूअस चलता रहता है। ठीक है, Cell Cycle अगर ह्यूमन बींग्स की बात कर लेते हैं तो जब तक Cell Cycle चलेगा तब तक ह्यूमन यानी आदमी जिंदा है, और जैसे ही Cell Cycle रुक जाता है आदमी क्या हो जाता है, मर जाता है यानी डेड हो जाता है। ठीक है, तो Cell Cycle हमारे बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब प्लांट की बात करते हैं, जब तक Cell Cycle चलता है तब तक वो जिंदा रहते हैं, जब Cell Cycle बंद हो जाता है तो वो भी क्या हो जाते हैं, डेड हो जाते हैं, सूख जाते हैं। ह्यूमन बींग्स की बात कर लेते हैं, इंसानों की बात कर लेते हैं, तो उसमें भी क्या होता है, Cell Cycle जब तक चलता है, जब तक Cell Division होता रहता है, हमारे बॉडी काम करती है। और जब क्या होता है, एक ऐसी कंडीशन आ जाती है जब Cell Cycle हमारा रुक जाता है, यानी कहीं ना कहीं हमारी डेथ हो जाती है। तो Cell Cycle और Cell Division के बारे में हम डिस्कस करते हैं स्टेप बाय स्टेप। ठीक है, तो यहाँ पे हम बात करते हैं cell cycle and cell division. Cell cycle होता है क्या और Cell Division क्या होता है। तो cell division is essential for growth, repair and reproduction. देखो, Cell Division की अगर बात करते हैं तो Cell Division हमारे ग्रोथ के लिए इंपॉर्टेंट है। भाई जब हमारे शरीर में क्या होगा कि सेल का डिवीजन होगा तभी तो ग्रोथ होगा। जब किसी बच्चे का जन्म होता है या एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट से लेते हैं, ठीक है भाई, एक या हम बात कर लेते हैं स्पर्म और ओवम, ये सेल होती हैं, जाइगोट बनता है, जाइगोट से बच्चे का एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट होता है। तो एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट से लेकर के लास्ट तक, ठीक है, जब बच्चे का जन्म होता है यानी मरने तक, ठीक है, तो वहाँ तक क्या होता है कि सेल ग्रोथ होती रहती है। भाई बच्चा जब जन्म लेता है तब उसका साइज अलग होता है, फिर दो महीने चार महीने बाद उसका साइज अलग हो जाता है, फिर उसका साइज अलग हो जाता है, एक ऐसी कंडीशन आ जाती है वो जवान हो जाता है, फिर धीरे धीरे वो बुढ़ापा बुढ़ापे की ओर जाने लगता है। तो ये होता है हमारा ग्रोथ। तो Cell Division हमारे किसके लिए इंपॉर्टेंट है? तो पहला पॉइंट आ जाता है बच्चों ग्रोथ के लिए। अगर ग्रोथ होगी तो उसके लिए Cell Division बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रिपेयर का मतलब होता है कि जैसे अगर हमारी कई सारी सेल डैमेज हो जाती हैं तो वहाँ पर रिपेयर की जगह पर भी Cell Division बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। जैसे हमें मान लेते हैं कि हमें कहीं पर चोट लग जाती है, तो अगर चोट लग जाती है तो वहाँ पर क्या होता है कि ऐसा तो है नहीं कि वो चोट वहीं पर बनी रहे, कुछ समय के बाद वो चोट सही हो जाती है। वो चोट सही इसलिए हो जाती है क्योंकि वहाँ पर Cell Division हो जाता है और पुरानी सेल को रिमूव कर दिया जाता है और नई सेल वहाँ पर उस जगह पर आ जाती हैं। तो रिपेयर के लिए भी हमारा Cell Division बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
रिप्रोडक्शन की आप बात जानते हैं, रिप्रोडक्शन यानी जनन, जो हमारा रिप्रोडक्शन होता है उस रिप्रोडक्शन के लिए भी क्या होता है, Cell Division बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। Many cell cycle transform a single cell to a multi cellular organism. देखो यहाँ पर यह बताया गया है कि मेनी Cell Cycle, कई Cell Cycle ऐसे होते हैं जिनसे क्या होता है, सिंगल सेल से एक मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म बन जाता है, ठीक है। मतलब कई Cell Cycle ऐसे होते हैं जिनके द्वारा क्या होता है, कोई अगर सिंगल सेल है तो उस सिंगल सेल से मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म हमारा बन जाता है, ठीक है। तो ये था हमारा Cell Division के बारे में, ठीक। अब आ जाते हैं बच्चों हम लोग Cell Cycle के बारे में। तो Cell Cycle होता क्या है? Basically cell growth, DNA replication and cell division constituent a cell cycle, ठीक। जो Cell Cycle होता है वो हमारा क्या होता है, सेल ग्रोथ के लिए होता है, आरएनए रेप्लिकेशन के लिए होता है, ठीक है, और हमारे Cell Division के लिए और कई सारी कॉन्स्टिट्यूएंट Cell Cycle के लिए होता है, ठीक। इवेंट हम बात कर लें, happening a cell cycle is genetically genetically control, ठीक है। अब देखो यहां पर यह बताया गया है कि Cell Cycle के द्वारा जो भी हमारी जेनेटिक इंफॉर्मेशन होती है, जो भी जेनेटिकली चीज़ें होती हैं, उन सबको हम Cell Cycle के द्वारा ही कंट्रोल करके रखते हैं, ठीक है। जो भी जेनेटिक्स से रिलेटेड चीज़ें होती हैं उनको हम Cell Cycle के द्वारा कंट्रोल करके रखते हैं। आगे चलते हैं, थर्ड पॉइंट बताया गया Cell Cycle में, duration of a cell cycle varies in different organism and different type of cell. मतलब duration of a cell cycle varies in different organism, different organism and different type of cell. तो जो Cell Cycle होता है वो डिफरेंट ऑर्गेनिज्म में डिफरेंट टाइप से होता है, ठीक है। सबका अपना अपना Cell Cycle अलग तरीके से होता है। अगर हम बात कर लेते हैं जैसे the average duration of human cell cycle is 24 hours. देखो जो ह्यूमन की अगर बात कर लेते हैं, ह्यूमन बींग्स में जो Cell Cycle चलता है वो 24 आवर्स चलता है, ठीक है। Whereas yeast cell complete one cell cycle in 90 minute, जबकि हम ईस्ट की बात कर लेते हैं तो वो अपना एक Cell Cycle पूरा करने में 90 मिनट का समय लेती है, जबकि ह्यूमन बींग्स में 24 आवर्स का, ठीक है। तो डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिज्म में जो Cell Cycle होता है बच्चों वो अलग अलग होता है। हमने यहाँ पर समझ लिया कि ह्यूमन बींग्स में कितना टाइम लेता है, 24 घंटे में Cell Cycle कंप्लीट होता है, जबकि वहीं अगर हम ईस्ट की बात कर लेते हैं तो ईस्ट में 90 मिनट लगता है एक Cell Cycle कंप्लीट होने में, ठीक है।
अब बच्चों हम चलते हैं Cell Cycle की ओर। तो cell cycle divided into two parts. जो Cell Cycle होता है उसको दो भागों में डिवाइड कर दिया गया। कौन कौन सा? पहला फेज आ जाता है हमारा Interphase और दूसरा आ जाता है हमारा एम फेज यानी mitosis. ठीक है, तो यहां पर अब हम इन दो पॉइंट को डिस्कस करेंगे। आगे बच्चों हम बात करेंगे Interphase की। ठीक है, Interphase की हम बात करेंगे। तो Interphase होता क्या है? तो Interphase होता क्या है? Interphase is the longest part of cell cycle. जो Cell Cycle होता है उस Cell Cycle का जो Interphase होता है वो सबसे लॉन्गेस्ट पार्ट होता है। ठीक है, the cell grow and copies its DNA before moving into mitosis. अब यहाँ पर Interphase में होता क्या है कि ये सबसे एक तो लॉन्गेस्ट पार्ट होता है Cell Cycle का, और यहाँ पे सेल क्या करेगी, ग्रो करेगी, मतलब जो सेल होगी हमारी वो ग्रोथ करेगी और कॉपीज इट्स डीएनए, और उसकी जो डीएनए होंगे उनका क्या करेगा, वो कॉपीज करेगा। ठीक है, बिफोर मूविंग द mitosis, यानी mitosis स्टार्ट होने से पहले सेल ग्रोथ करेगी और जो डीएनए होगा उसकी कॉपीज करेगा। ठीक है, अब देखो यहां पर, यहां पर अगर हम बात कर लेते हैं कि डीएनए क्या हो, mitosis क्या होता है बच्चों। देखो mitosis थोड़ा सा यहां पर समझ लो, mitosis, ठीक, mitosis होता क्या है, क्योंकि बार बार mitosis आएगा तो इसलिए थोड़ा सा समझना जरूरी है। तो mitosis जैसे यहां पर मान लेते हैं हमारे पास मदर सेल है, ठीक है, मदर सेल, और यहाँ पर नंबर ऑफ क्रोमोसोम टू एन है। ठीक है, अब इनसे जो डॉटर सेल बनेगी, मदर सेल से दो डॉटर सेल बनेंगी। ठीक है, तो यहाँ पर भी जो नंबर ऑफ क्रोमोसोम होंगे वो क्या होंगे, टू एन और टू एन ही होंगे। ठीक है, आगे देख लेते हैं। तो हमने Interphase को समझा, Interphase में होता क्या है कि यहाँ पर सेल का ग्रोथ होगा और यहाँ पर डीएनए की कॉपीज स्टार्ट हो जाएंगी बिफोर मूविंग द mitosis, यानी mitosis में जाने से पहले। ठीक, अब उसके बाद बच्चों बात कर लेते हैं, यहाँ पर Interphase को भी कई सारे पार्ट्स, तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। ठीक है, Interphase को थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया है या थ्री फेज में डिवाइड किया गया है। पहली फेज आती जी वन फेज या गैप वन फेज। ठीक है, जी वन फेज या गैप वन फेज, ये होता है क्या है, it is gap between previous mitosis and DNA replication of next cell cycle. देखो जो जी वन फेज होगी यानी जो गैप फेज होगी वो क्या होगी कि जैसे प्रीवियस, ये हमारे पास प्रीवियस mitosis है, ठीक है, ये प्रीवियस mitosis है, और यहां पर क्या है कि DNA replication for next cell, यहां पर DNA replication Cation for next cell, ठीक है, नेक्स्ट सेल हो गया। तो इनके बीच का जो गैप होगा बच्चों, यहां पर ये जो गैप है इसी को बोलते हैं हम लोग जी वन फेज या गैप वन फेज। यहां तक सबको समझ में आया होगा। उसके बाद में सेकेंड फेज में चलते हैं हम लोग एस फेज, जिसे हम लोग सिंथेसिस फेज बोलते हैं, ठीक है। यहां पर क्या होता है, in this phase DNA replication takes place. यहां पर जो डीएनए रेप्लिकेशन होता है, मतलब यहां पर एस वन फेज में डीएनए का रेप्लिकेशन स्टार्ट हो जाता है। The DNA content of cell double and centriole duplicate. यहां पर जो डीएनए का कंटेंट होगा वो क्या हो जाएगा बच्चों, वो सेल में डबल हो जाएगा, और जो सेंट्रियोल हो जाएगा वो क्या होगा, सेंट्रियोल डुप्लीकेट होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहां तक ये पॉइंट हमने समझा। आगे चलते हैं इसमें। अब देखो यहां पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये दिया गया कि क्रोमोसोम्स नंबर रिमेन सेम। अब देखो एस फेज में जो क्या होगा, जो नंबर ऑफ क्रोमोसोम होंगे वो क्या होंगे, रिमेन, यानी फिर से वो ऐसे ही सेम हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे, ठीक है। अब देखो थर्ड पॉइंट की ओर चलते हैं, जी टू फेज या गैप टू फेज। ये क्या होता है, cell continuous to grow and prepare for mitosis. जो जी टू फेज होती है उसमें क्या होती है कि जो सेल होती है हमारी वो कंटिन्यूअस क्या करती है, ग्रो करती है, और ग्रो करने के बाद में ये क्या करती है, प्रिपेयर फॉर mitosis, जो mitosis के लिए प्रिपेयर होती है। प्रोटीन सिंथेसिस टेक्स प्लेस। अब यहां पर क्या होगा कि प्रोटीन सिंथेसिस भी हमारा होने लगता है। In adult human beings there are many cell which do not divided. देखो अगर हम एडल्ट ह्यूमन की बात करते हैं तो कई सारी सेल हमारी ऐसी होती हैं जो क्या होती, कभी डिवाइड नहीं होती हैं, ठीक है। बहुत सारी सेल डिवाइड नहीं, जैसे हम हार्ट सेल की बात कर लेते हैं तो हार्ट सेल कभी डिवाइड नहीं होती, लेकिन यहां पर दिया गया है ओकेजनली, मतलब कभी-कभी, इसका मतलब होता है only to replace injured and dead cells. लेकिन कभी-कभी हार्ट सेल में क्या होता है कि जो डेड सेल होती हैं और जो इंजर्ड सेल होती हैं उनको रिप्लेस करती हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पर हमारी फेज के बारे में था कि Interphase क्या है, उसके टाइप क्या है, इन सब चीज़ों के बारे में हमने पढ़ लिया। अब इसके आगे हम लोग देखेंगे, आगे हम बात करेंगे mitosis. तो जैसा कि mitosis के बारे में मैंने पहले भी बताया था कि इसमें क्या होगा, एक सिंगल मदर सेल होगा जहाँ पर नंबर ऑफ क्रोमोसोम क्या होता है, टू एन होता है, और उससे जब डॉटर सेल बनती है तो उसमें भी number of chromosome two N N ही रहता है, ठीक है। तो ये mitosis हमारा है, ठीक। mitosis होता क्या मोस्टली, तो mitosis mostly occurs in diploid somatic cells. जो mitosis होता है उसमें क्या होता है कि ये हमेशा डिप्लॉयड सोमैटिक सेल होता है ऑफ एनिमल, ठीक है, with few exceptions haploid male drones of honey bee, ठीक है। यानी यहाँ पर अगर हम बात करें जितनी भी हमारी mitosis की बात कर लेते हैं तो mitosis मोस्टली हमारी क्या होती है, ये डिप्लॉयड सोमैटिक सेल होती है, लेकिन एक्सेप्शन के फॉर्म में हम कुछ सेल को छोड़ देते हैं, जैसे हमारा मेल ड्रोन होता है जो हनी बी में, ठीक है, इसको छोड़ करके। In plant mitosis happens in both haploid and diploid. अगर हम प्लांट्स की बात करते हैं तो प्लांट्स में हैप्लॉइड mitosis और डिप्लॉइड दोनों प्रकार का होता है, ठीक है। Mitosis is responsible for genetic continuity. देखो जो जेनेटिक कॉन्टिन्यूटी होती है उसके लिए mitosis हमारा रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। एंड ग्रोथ, ग्रोथ के लिए ये आपको पता है, रिपेयर के लिए एंड मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म के लिए, ठीक है। अगर ग्रोथ हो रही है किसी भी चीज़ की तो उसके लिए भी हमारा mitosis इंपॉर्टेंट है, क्योंकि mitosis होगा तभी नई सेल हमारी बनेंगी और जब नई सेल बनेगी तभी पर वहाँ पर क्या होगा, ग्रोथ होगा। रिपेयर की बात करते हैं तो अगर कहीं पर कोई चीज़, कुछ सेल डैमेज हो गई है तो वहाँ पर mitosis होगा, तो जब mitosis होगा नई सेल बनेगी तो रिपेयर का काम करेगा। उसके बाद में रिप्रोडक्शन की बात करते हैं ऑर्गेनिज्म में, तो रिप्रोडक्शन में भी हमारा नई सेल बनेगी तो आगे की जनरेशन बढ़ेगी, ठीक है। तो कहीं ना कहीं mitosis हमारे डेली लाइफ, हमारे लाइफ में ह्यूमन बींग्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। In human the epithelial lining, जो ह्यूमन की एपिथेलियल लाइनिंग होती है या लाइनिंग ऑफ गट्स की बात करते हैं, ब्लड सेल्स की बात करते हैं, आर रिप्लेस्ड कॉन्टिन्यूअसली, ठीक है। तो ये कॉन्टिन्यूअसली क्या की जाती है, रिप्लेस्ड की जाती है mitosis के थ्रू। इन प्लांट्स की बात कर लेते हैं, in plants meristematic tissue divided continuously, ठीक है। जो प्लांट होता है आपको पता होगा कि प्लांट में क्या होता है, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू पाए जाते हैं, ठीक है, जो क्या होते हैं कॉन्टिन्यूअस डिवाइड होते हैं, और वो कंटिन्यूअसली डिवाइड इसलिए होते हैं क्योंकि उसमें mitosis की प्रोसेस होती रहती है। Mitosis accounts for asexual reproduction and या, या फिर यहाँ पर हो जाता है वेजिटेटिव प्रोपोगेशन, ठीक है, when where identical individual are form. देखो अगर हम चाहे हम, अ, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें या फिर वेजिटेटिव प्रोपोगेशन या वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, तो दोनों के लिए mitosis बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि जब mitosis होता है तो उसी के अकॉर्डिंग क्या होता है कि जो नया इंडिविजुअल बनता है बिल्कुल आइडेंटिकल बनता है, ठीक है। आइडेंटिकल का मतलब अपने पेरेंट्स से मिलता रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात कर लेते हैं कि अगर, अ, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो या वेजिटेटिव प्रोपगेशन, तो इन दोनों के लिए, इन दोनों में भी mitosis होता है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, अगले लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे, अ, इसके आगे का।